Welcome to my YouTube channel Asha jadli inspirational videos and thoughts में। आज मैं आपके सामने बड़ी लाजवाब रेसिपी लेके आई हूँ। आप पहले देखिएगा, उसके बाद गैस कीजिएगा कि ये क्या चीज़ है। चलिए शेयर करते हैं नई रेसिपी। दोस्तों, आज हम आपके साथ में एक ऐसी रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं जिसे आप सोच भी नहीं सकते ये क्या चीज़ है। देखिए, आपको देखकर तो अंदाज़ा हो ही रहा होगा वीडियो में ये कोई फूल है और इस फूल से एक हम स्पेशल डिश बना रहे हैं। अब इसको देखेंगे और पहचानेंगे कि ये कौन से फूल हैं। ये हमारे किचन गार्डन में लगी हुई कद्दू की बेल के फूल हैं, यानी कि ये कद्दू के फूल हैं, जिससे बाद में कुछ फूलों में कद्दू लगता है और बाकी सब फूल सिर्फ देखने के लिए होते हैं या हम जो इस स्पेशल डिश की बात कर रहे हैं इस डिश को बनाने के लिए होते हैं। देखिए, कद्दू के फूल बहुत सॉफ्ट होते हैं। उसको पीछे के पोर्शन में जो एक्स्ट्रा पत्तियाँ होती हैं उनको तोड़ना है और उसके अंदर से एक बीज होता है उसको निकालना है। बहुत ही सॉफ्ट और मुलायम ये पत्ते होते हैं। बहुत ध्यान से इन्हें आप सिर्फ बैक पोर्शन को काटना है और बीच में से उस बीज को निकालना है। फिलहाल मैंने चार फूल लिए हुए हैं कद्दू के। अगर आपको 10, 15, 20 जो भी आपकी इच्छा हो, जितने ज़्यादा भी मिल सकते हो आप वो चीज़ें बनाएं। मैंने कहा वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना हो जाए, इसीलिए मैं चार ही फूल लेके आई हुई हूँ। और एक छोटा सा स्नैक और बहुत ही जल्दी, जिसमें कोई बिल्कुल टाइम ना लगता हो और बहुत ही आसानी से जो सामान आपके पास घर में अवेलेबल हो उससे बहुत ही टेस्टी डिश तैयार होती है। देखिए, इस तरह से हमने चारों फूलों के बैक पोर्शन को काट दिया है और उसके बीच में से हमने उसको बीज को निकाल दिया है। और उसके बाद तुरंत ही इन फूलों को अच्छे से धोएंगे, साफ करेंगे और अलग से रख देंगे। ये फूल बहुत सॉफ्ट होते हैं, सेहत के लिए बहुत ही अच्छे और ताज़े ताज़े फूलों को आप इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा सही होगा। ये देखिए, एक दिन पुराना फूल है और ये फूल पुराना फूल मुड़कर कली जैसा बन जाता है दोबारा से, लेकिन ये पूरा खिला हुआ फूल था। लेकिन क्योंकि मेरे पास तीन ही फूल खिले हुए थे इसलिए मैंने एक पुराना फूल जो कि क्लोज भी हो चुका था उसको ले लिया है, लेकिन उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप उसको अपनी डिश में आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। और बहुत ध्यान रखिएगा कि जब आप इन फूलों को छुएं तो बहुत सॉफ्ट तरीके से छुएं, क्योंकि बहुत ही जल्दी, क्योंकि बहुत सॉफ्ट होते हैं कद्दू के फूल, ख़राब हो जाते हैं। तो इनकी प्रॉपर शेप को मेंटेन करने के लिए आप इसको अच्छे से सॉफ्ट हाथों से पानी से सफाई से धो लीजिएगा। और इसके बाद एक तमीज़ से इनको एक ही बर्तन में आप देखिए, जैसे मैंने प्लेट में इस तरह से रखा हुआ है कि जिससे इसकी कोई भी पत्ती एक दूसरे से टच ना करे और टूटे नहीं। अब इसके लिए तैयार करने के लिए आपको बेसन का घोल बनाना होगा। उसमें धनिया, नमक, मिर्च, अपने स्वाद अनुसार हरी मिर्च भी आप कर सकते हैं। और बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए जैसे इसमें आपको दिखाई दे रही है। बहुत ज़्यादा डार्क भी नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। और अपने स्वाद अनुसार नमक, मिर्च, काली मिर्च, गरम मसाला, चाट मसाला सब डाल सकते हैं। ये देखिए, शैलो फ्राई करेंगे हम इस डिश को, यानी कि हम आज इसके पकौड़े बना रहे जा रहे हैं। देखिए, बहुत ही ज़्यादा तेल नहीं लिखा हुआ है, शैलो फ्राई करेंगे। और हमने अरब इसको फूल को, कद्दू के फूल को बैटर में डिप करा है और चम्मच से ही मैं इसको रोटेट कर रही हूँ, क्योंकि ये इतने सॉफ्ट होते हैं कि अगर आपने इनको हार्ड हाथों से इस्तेमाल किया तो ये बहुत जल्दी टूट जाएँगे। और कढ़ाई में हमारा तेल गर्म हो चुका है, चम्मच से ही हम उसको बहुत ही सावधानी पूर्वक रखेंगे जिससे कि इसके पत्ते टूट ना जाएं। जो इसका सॉफ्ट फूल होता है वो अब टूटे ना, इसके लिए ये देखिए मैं दूसरा फूल आपको इसमें रख के दिखा रही हूँ, बिल्कुल सॉफ्ट तरीके से और सॉफ्ट सा बैटर पहले नीचे से जो हमारे पास साइड्स में एक्स्ट्रा बैटर है उसको ऊपर चम्मच से ही मैं इसको फैला रही हूँ, आप देख रहे होंगे। और इसी तरह से इसको मैंने पलट भी दिया है। इसी में बहुत ज़्यादा हार्ड हाथ से इसको नहीं इस्तेमाल करना है क्योंकि वो टूट जाएंगे, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा तेल नहीं रखा था कि एक साथ में चारों आ, इसके फूल, कद्दू के फूल पकौड़ी के रूप में मैं बनाना चाह रही हूँ। शैलो फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालना है, थोड़े से भी तेल में ये बहुत अच्छे से बन जाते हैं। धनिया डालिएगा स्वाद अनुसार, हरा धनिया, तो इसका स्वाद लाजवाब होता है। अगर आप चाहें जिंजर गार्लिक पेस्ट इसमें मिलाएं तो वो भी मिला सकते हैं, लेकिन ऐसा ना सोचें कि इसमें प्याज काट के, हरी प्याज काट के डाल रहे हैं या कोई और चीज़ काट के डाल दें तो आपको फिर कद्दू के फूल का स्वाद नज़र नहीं आएगा। अच्छे से इसको मैं फॉर्क से निकाल रही हूँ, बड़े वाले स्पैचुला का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि ये ज़्यादा तेल नहीं पीते हैं, क्योंकि स्पैचुला में फिर ज़्यादा तेल लगता है, इसलिए एक एक करके मैं फॉर्क की मदद से ही इनको निकाल रही हूँ। आप अलटते पलटते रहिए और ये ध्यान रखिएगा कि आंच बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं होनी चाहिए, मीडियम फ्लेम पर ही हम इसको फ्राई करेंगे। और बिल्कुल आहिस्ता से मैंने बाकी के दो पत्तों को भी, फूलों को इसमें डिप करा है और आप ये देख रहे होंगे कि कढ़ाई में शैलो फ्राई करने के लिए मैंने इनको भी रख दिया है। और देखते रहिएगा कि कितना कलर चेंज हो रहा है। एक मिनट के अंदर आप दोनों चीज़ को साइड को चेंज कर दें। ये देखिए चारों फूल के पकोड़े तैयार, खाने में लाजवाब।